हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB LIVE। दोस्तों आज हो चुका है 5 July 2020, तो आज की bihar ki Top news लेकर आए आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को Like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़। आज यानी कि 5 जुलाई को चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। ये इस साल का तीसरा चंद्र ग्रहण है। आज लगने वाला यह चंद्र ग्रहण गुरु पूर्णिमा के दिन लगने जा रहा है। एक महीने के अंदर ही लगने वाला यह तीसरा ग्रहण है। कुल मिलाकर इस साल छह ग्रहण लग रहे हैं, जिनमें से चार चंद्र ग्रहण और दो सूर्य ग्रहण हैं। अभी तक दो चंद्र ग्रहण लग चुके हैं और ये दोनों ही उपछाया चंद्र ग्रहण थे। इसके अलावा एक सूर्य ग्रहण भी लग चुका है। 5 जुलाई यानी कि आज लगने वाला चंद्र ग्रहण भी उपछाया चंद्र ग्रहण होगा। माना जा रहा है कि आज लगने वाला ये चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण है, जिसमें मात्र चांद पर पृथ्वी की छाया पड़ती है, इसलिए इसको ग्रहण नहीं माना जा रहा है और इस वजह से इसका प्रभाव और सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। 5 जुलाई को चंद्र ग्रहण होगा, लेकिन ये देश में दिखाई नहीं देगा। बिहार में कल एक साथ तीन सौ उनपचास नए पॉजिटिव मरीज की पहचान की गई है। इसके साथ ही बिहार में संक्रमितों की संख्या बढ़कर ग्यारह हजार चार सौ साठ हो गई है। स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार औरंगाबाद में दो, बांका में दो, भागलपुर में चौदह, भोजपुर में बीस, बक्सर में दो, दरभंगा में चौदह, गया में चौंतीस, गोपालगंज में तेरह, जमुई में एक, कैमूर में तीन, खगड़िया में सोलह, किशनगंज में चार, लखीसराय में एक, मधेपुरा में छह, मधुबनी में पाँच, मुंगेर में पाँच, मुजफ्फरपुर में चौवालीस, नालंदा में उन्नीस, नवादा में छह, पटना में चौबीस, सहरसा में तिरपन, समस्तीपुर में दो, सारण में चौबीस, शेखपुरा में एक, सीतामढ़ी में एक, वैशाली में पाँच और पश्चिमी चंपारण में इक्कीस नए संक्रमितों की पहचान की गई है। जीतन राम मांझी ने आरजेडी को कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने का जो समय दिया था वह अब खत्म हो गया है। इसके साथ ही मांझी के उस अल्टीमेट की मियाद भी खत्म हो गई है, जिसमें उन्होंने कहा था कि उसके बाद ये कोई भी फैसला ले सकते हैं। अब खबर आ रही है कि कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की मांझी की चेतावनी का आरजेडी पर कोई असर नहीं हुआ है और पार्टी इसको कोई भी तवज्जो नहीं दी है। इसके साथ ही बिहार की राजनीति गलियारों में कयास लगाए जाने लगे हैं कि अब जल्द ही मांझी कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष चिराग पासवान की जेडीयू से चल रही कथित नाराजगी के बाद बिहार की सियासत गर्मा गई है। कांग्रेस नेताओं के चिराग से संपर्क होने के बाद के बाद चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। दरअसल हाल ही में बिहार एनडीए के मद्देनजर जिस तरीके से घटनाक्रम आगे बढ़ी है, उसे तो यही लगता है कि एलजेपी अध्यक्ष के तेवर तल्ख हैं। बुधवार को जिस तरीके से एनडीए को अटूट बताने वाले मुंगेर जिला अध्यक्ष राघवेंद्र भारती को उन्होंने अनुशासनहीनता का आरोप लगाते हुए कुर्सी से बेदखल कर दिया है। इससे भी ये कयास लगाए जा रहे हैं कि एनडीए के भीतर सब कुछ सामान्य तो नहीं है। इस मामले में अब कांग्रेस नेता प्रेमचंद्र मिश्रा ने खुलकर कहा है कि चिराग पासवान और रामविलास पासवान कांग्रेस के नजदीकी रहे हैं। पासवान कांग्रेस सरकार के मंत्री भी रहे हैं और आरजेडी ने अपने कोटे से संसद भी बनाया है। आने वाले दिनों में चौंकाने वाली तस्वीर दिख सकती है।
बिहार के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी एच आर श्रीनिवास ने सभी जिलों के जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह जिला अधिकारी को निर्देश दिया है कि लॉकडाउन के समय बिहार लौटे वैसे प्रवासी बिहारियों के नाम मतदाता सूची में जोड़ने की कार्रवाई करें, जिसका नाम पहले से सूची में नहीं है। उन्होंने कहा कि इससे बिहार का मतदाता बनने योग्य नागरिकों की चुनाव में भागीदारी सुनिश्चित की जा सकेगी। एच आर श्रीनिवास ने राज्य के सभी जिलों के जिला निर्वाचन पदाधिकारी और जिला अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बैठक की है। इस बैठक में चुनाव से जुड़ी तैयारियों की समीक्षा की गई। बिहार ने रेल किराए की तरह देश में बिजली की दर भी एक समान करने की मांग की है। देश भर के ऊर्जा मंत्रियों के सम्मेलन में ऊर्जा मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने कहा कि अभी बिहार को एनटीपीसी की बिजली घरों से अलग अलग दर पर बिजली मिल रही है, जो महंगी साबित हो रही है। दिल्ली में हुए इस सम्मेलन में बिजली कंपनी मुख्यालय से वीसी से भाग लेते हुए मंत्री ने बिहार जैसा राज्य वर्तमान टैरिफ नीति के कारण महंगी बिजली खरीदने को विवश हैं। एक देश एक टैरिफ लागू होने से बिहार सहित कई राज्यों को लाभ होगा। क्षेत्रीय असंतुलन को समाप्त किया जाए। एनटीपीसी की इकाइयों से उत्पादित बिजली को केंद्रीय पुल की बिजली मानकर पूरे देश के लिए एक औसत दर तय की जाए। पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने शुक्रवार को पार्टी नेताओं संग आगामी बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर लंबी चर्चा की। वीडियो कॉन्फ्रेंस से हुई इस बातचीत में मौजूदा राजनीतिक हालात पर पार्टीजनों से फीडबैक लिया। कांग्रेस सलाहकार समिति के सदस्यों से राहुल गांधी ने कहा कि बिहार की जनता मौजूदा सरकार की नीतियों और कार्यों से त्रस्त हैं, बदलाव चाहती है। समय है कि सरकार विरोधी सारी ताकतों एक साथ आ जाएं, मिलकर लड़ें और नई सरकार बनाएं ताकि बिहार की जनता सुकून की जिंदगी जी सके। राहुल गांधी ने कहा है कि बिहार सांस्कृतिक एवं सामाजिक रूप से बेहद गौरवशाली रहा है। परिस्थितियां और कुशासन के कारण आज विकास के निचले पायदान पर खड़ा है। देश में पेट्रोल डीजल की कीमतों में लगातार कई दिनों से तेजी देखने को मिल रही थी। ऐसे में आम आदमी की मुश्किलें और बढ़ती जा रही थी, लेकिन पिछले पाँच दिनों से पेट्रोल और डीजल की कीमतें स्थिर रहने से लोगों को राहत मिली है। तेल के दाम स्थिर रहने की वजह से कच्चे तेल की कीमत का सत्रह साल के निचले स्तर पर पहुंचना है। सरकारी ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने कल पेट्रोल डीजल की कीमतों में कोई भी इजाफा नहीं किया है। राजधानी दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल की कीमत अस्सी रुपये तैंतालीस पैसे है। वहीं एक लीटर डीजल के लिए अस्सी रुपये तिरपन पैसे देने होंगे। वहीं बिहार की बात करें तो बिहार में पेट्रोल तिरासी से पचासी रुपया प्रति लीटर के हिसाब से बिक रहा है और डीजल सतहत्तर से अठहत्तर रुपया प्रति लीटर के हिसाब से बिक रहा है। बिहार में नौकरी करने की राह देख रहे लोगों को बहुत जल्द अच्छी खबर मिल सकती है, क्योंकि बिहार की नीतीश कैबिनेट ने कई विभागों में खाली पड़े पदों को भरने का बड़ा फैसला लिया है, जिसके बाद भर्ती की प्रक्रिया तेज हो गई है। खबर के मुताबिक लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग में जल्द ही छह सौ इकतालीस पदों पर बहाली होगी। विभिन्न श्रेणी के इन पदों के लिए वेतन आदि के मद में सरकार पर करीब उनचालीस पॉइंट चौरासी करोड़ रुपए सालाना का खर्च आएगा। सरकार ने इसके लिए मंजूरी दे दी है। वहीं बिहार के शिक्षा विभाग में सौ पदों के अलावा विधि विभाग में नौ और स्वास्थ्य विभाग में 130 पदों पर भर्ती के लिए फैसला लिया गया है। इन पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है।
इसकी तैयारी विभाग द्वारा चल रही है। जैसे ही इसकी तैयारी हो जाएगी, आपको KDB के माध्यम से बता दिया जाएगा। बिहार में लगातार बारिश हो रही है। इसी बीच मौसम विभाग ने बिहार के कुछ जिलों को लेकर चेतावनी जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक बिहार में अगले 48 घंटे भारी बारिश के आसार नजर आ रहे हैं। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार रविवार को पटना, गया, भागलपुर और पूर्णिया सहित कई जगहों पर बारिश हो सकती है। साथ ही साथ यहाँ वज्रपात की भी आसार दिखाई दिए हैं, इसलिए लोगों को सावधान रहने की जरूरत है। आपको बता दें कि बिहार में अगले 48 घंटे ठनका गिरने से और भारी बारिश के आसार हैं, इसलिए मौसम विभाग ने इसका हाई अलर्ट जारी कर दिया है। साथ ही साथ राज्य में रहने वाले लोगों को सलाह दी गई है कि वे निर्धारित समय के दौरान खेतों पर जाने से बचें। कृषि विभाग ने दावा किया है कि राज्य में प्रवेश किए गए सभी टिड्डियों का उपचार हो गया है। दलों में शामिल सभी टिड्डियों को या तो मार दिया गया है या फिर भगा दिया गया है। विभाग के मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने कहा है कि प्रशासन की सक्रियता तथा किसानों के सहयोग से टिड्डियों पर नियंत्रण पा लिया गया है। कृषि मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने कहा है कि स्थिति पूरी तरीके से नियंत्रण में है। शुक्रवार को किसी भी जिले में टिड्डी दल होने की सूचना नहीं मिली, न ही शनिवार को मिली। फसल नुकसान की खबर भी नहीं है। इसके बावजूद एहतियातन समस्तीपुर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, वैशाली और बेगूसराय जिले को हाई अलर्ट पर रखा गया है। उन्होंने कहा कि राज्य में लगभग दो लाख से साढ़े तीन लाख टिड्डियों का प्रवेश हुआ था। भोजपुर, समस्तीपुर, पटना, पश्चिमी चंपारण, कैमूर, जहानाबाद तथा रोहतास में लगभग सभी टिड्डियों को मार दिया गया है। शेष टिड्डियां राज्य से बाहर चली गई है। इसके बावजूद विभाग के कर्मी छानबीन कर रहे हैं। जिस जिले में टिड्डियां नहीं हैं, वहां के पदाधिकारी से इस को लेकर प्रमाण पत्र मांगा गया है। बिहार में लॉकडाउन के कारण सभी संस्थान बंद हैं। इसी बीच खबर आ रही है कि यहां सभी टेक्निकल यूनिवर्सिटी और कॉलेज 16 अगस्त से खुल जाएंगे। साथ ही साथ संक्रमण के हालात को देखते हुए पढ़ाई कार्य का शुरू किया जा सकता है। इसके लिए AICTE ने अपना एकेडमिक कैलेंडर भी जारी कर दिया है। मिली जानकारी के मुताबिक AITE ने कैलेंडर के अनुसार बिहार के साथ साथ देश के सभी टेक्निकल संस्थान में इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट, फार्मेसी और आर्किटेक्चर कॉलेजों में सत्र 2020-21 की पढ़ाई 16 अगस्त से शुरू की जाएगी। हालांकि इसको लेकर अंतिम फैसला सरकार को करनी है। AICTE द्वारा किए गए ऐलान के बाद सरकार की ओर से अभी कोई भी जानकारी नहीं आई है। लॉकडाउन के दौरान काम धंधा बंद होने से परेशान प्रवासी कामगारों के आने जाने का सिलसिला लगातार जारी है। देश में तमाम विकसित समझे जाने वाले राज्यों से भूखे रहकर जलालत झेलकर बिहार के तमाम जिलों के साथ बेगूसराय के भी पचास हजार से अधिक लोग वापस आ चुके हैं। इन्हें गांव में रोजगार उपलब्ध कराने के लिए सरकारी स्तर पर मनरेगा, जल जीवन हरियाली समेत कई अभियान चल रहे हैं, जिसमें कुछ श्रमिकों को काम भी मिला है, लेकिन मात्र इतने को काम मिलने से कुछ भी नहीं होने वाला है। सभी श्रमिकों को काम दिलाने के लिए सरकार एक्शन मोड में आ गए हैं। जिला प्रशासन ने भी तमाम विभागों को तथा कार्रवाई एजेंसियों को स्थानीय प्रवासी श्रमिकों को काम देने का निर्देश दिया है।
अब प्रत्येक सोमवार को डीआरसीसी में रोजगार कैंप भी लगाए जाएंगे। कृषि विभाग समेत अन्य कई विभाग लोगों को स्वरोजगार के लिए भी प्रशिक्षित करने का अभियान शुरू कर चुके हैं। लेकिन इन सारी कवायदों के बावजूद जलालत झेलने के बाद भी ये बिहार में रुकेंगे, ये कहना मुश्किल है। लौटने वाले प्रवासियों को शासन प्रशासन से काफ़ी उम्मीद है। ये लोग खुश हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हम श्रमिकों की समस्या को देखते हुए, आर्थिक हालात को देखते हुए गरीब कल्याण योजना शुरू किया है, जिससे कम से कम 125 दिन काम करने के दौरान ये लोग आत्मनिर्भर बनने के लिए अन्य उपाय ढूंढ लेंगे। बिहार विधानमंडल के 3 अगस्त से शुरू हो रहे मानसून सत्र में 4 बैठकें होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में आयोजित कैबिनेट की बैठक में विधानमंडल के सत्र को 3 अगस्त से आहूत करने पर सहमति दे दी है। 6 अगस्त तक चलने वाले सत्र में 4 बैठकें होगी। पटना में मकान होने और यहां से तबादला हो जाने या फिर रिटायरमेंट के बावजूद रहने की अवधि 15 दिन बढ़ा दी गई है। इसके तहत अब कोई भी अधिकारी तबादला होने या फिर रिटायर होने के बाद अधिकतम 30 दिनों तक सरकारी आवास में रह सकेंगे। अब तक ये अवधि 15 दिनों की थी। कल किशनगंज के डीएम डॉक्टर आदित्य प्रकाश के निगरानी में सात निश्चय एवं जल जीवन हरियाली योजना की बैठक हुई। जिलाधिकारी ने निर्देश दिया है कि सभी संबंधित विभाग जल जीवन हरियाली के तहत ली गई योजनाओं को पूरी गुणवत्ता के साथ पूरा करें। उन्होंने कहा कि ये महज अभियान नहीं है, बल्कि एक जन आंदोलन है। सभी के व्यापक सहभागिता से इस अभियान को सफल बनाया जा सकता है। दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा आप लोगों को आज का न्यूज़, जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।